नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK Online Education में। उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे उत्तराखंड के अंतर्गत जो भी आपकी परीक्षाएं होती हैं जिनमें hindi कंपलसरी है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, आ, तो उनके आ, अंदर हमेशा आप देख पाते होंगे कि 20 नंबर आपसे पूछे जाते हैं hindi के, और ये बहुत ही अच्छे स्कोरिंग आपके होते हैं। तो आज हम इन 20 प्रश्नों के को एक practice set के तहत करने वाले हैं, तो आप लोग जुड़े रहिए लास्ट तक, वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, वर्ण किसे कहते हैं? तो varnmala मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई हुई है, तो इसका सीधे से आंसर आपको पता होना चाहिए कि जो वर्ण होता है वो शब्द भी नहीं होता है, शब्द समूह को भी नहीं कहेंगे, अखंडित शब्द शब्द को भी नहीं कहेंगे। वर्ण अर्थात ध्वनि। वर्ण हम जब उच्चारण करते हैं तो वो ध्वनि होती है, और जब लेखन करते हैं तो उसे वर्ण कहते हैं। तो सिंपल से इसका आंसर बी सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। भाषा की लघुत्तम इकाई है। लघुत्तम मतलब सबसे छोटी इकाई। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई जो है वो आपका आता है वर्ण, क्योंकि वर्ण जैसे अ हो गया, क हो गया, ये क्या है? वर्ण है, भाषा की सबसे छोटी इकाई। तो यहाँ पर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तीसरा प्रश्न है हमारा, ध्वनि का लिखित रूप क्या है? अब देखिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है। अभी तक आपसे पूछा गया था भाषा की लघुत्तम इकाई क्या है, और यहाँ पर दिया हुआ है ध्वनि का लिखित रूप क्या है। तो जैसे मैंने ऊपर आपको और पहला अगर हम प्रश्न देखें तो वर्ण किसे कहते हैं, तो यहाँ प्रश्न उसका आंसर था ध्वनि को। तो वर्ण और ध्वनि आपको पता चला कि एक ही होता है, यानी कि जब हम किसी वर्ण का उच्चारण कर रहे हैं तो हम उसे ध्वनि कह रहे हैं, और जब उसी ध्वनि को हम लिख रहे हैं तो उसे हम वर्ण कह रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। varnmala वाले टॉपिक को अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप ज़रूर पढ़ें, क्योंकि varnmala से आपके हमेशा प्रश्न बनते हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों हमारा NCERT का सीरीज़ भी हाल ही में चल रहा है, नाइन टेंथ का तो मैं क्लियर करा चुकी हूँ। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल पर सारे प्लेलिस्ट में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी। और आजकल हमारा इलेवेंथ का सिलेबस चल रहा है, तो आप लोग ज़रूर देखिए। चलिए अगला चौथा प्रश्न हमारा, hindi varnmala में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? तो अयोगवाह मैंने बताए थे, जो वर्ण दिखने में तो स्वर के जैसे होते हैं लेकिन व्यंजन के लिए अर्थ का वहन करते हैं, उन्हें अयोगवाह कहते हैं। और सीधी सी बात है, यहाँ पे अंग अह जो है वो दिखने में तो अ जैसे हैं, लेकिन जब हम उच्चारण करते हैं तो अंग ग, ग साउंड कर रहा है, अह में ह साउंड कर रहा है। तो यहाँ पे जो ये दो ध्वनियाँ हैं इन्हें हम अयोगवाह ध्वनि या अयोगवाह वर्ण के अंदर रखते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से ह्रस्व स्वर नहीं है। तो ह्रस्व स्वर क्या है? देखो जहाँ पर एक मात्रा का जब बहुत कम समय लगता है हमें तो उसे हम कहते हैं ह्रस्व स्वर, और जहाँ पे दो मात्राओं का हमें उच्चारण में, जिसके उच्चारण में दो मात्राओं का समय लगता है उसे दीर्घ स्वर कहते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे अ, ई, ओ तीनों ही क्या हैं, ह्रस्व स्वर हैं, यानी कि इन तीनों के उच्चारण में हमें एक मात्रा का समय लगता है। ई यहाँ पे दीर्घ स्वर के अंदर आएगा, इसलिए इसका आंसर बी सही हो जाएगा, है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे। इसके बाद अगला और छठा प्रश्न है हमारा, अधोलिखित में से शुद्ध vartani वाला शब्द है। तो बताइए कौन सा है शुद्ध vartani? बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार आपसे vartani की दृष्टिकोण से जो प्रश्न बनते हैं आपके एग्जाम में वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए, रचयिता, अनुग्रहित, आहार, सृष्टा, सृष्टा। तो देखिए रचयिता बिल्कुल सही लिखा हुआ है, अनुग्रहित नहीं होता है, अनुग्रहित होता है, री की मात्रा लगती है न कि रॉ की, ठीक है। आहार नहीं होता है, आहार होता है, यानी कि इसमें आ, आ की मात्रा होनी चाहिए थी। और सृष्टा नहीं होता है बल्कि सृष्टा होता है, है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। री यहाँ पे री की मात्रा नहीं ना होकर के रॉ की मात्रा होती है, तो ये ध्यान रखना है आपका। इसका आंसर हो जाएगा ए राइट, ठीक है। चलिए इसके बाद सातवां प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है। तो आपने फिर से एक शब्द है जो यहाँ पे शुद्ध लिखा हुआ है, बाकी तीन अशुद्ध हैं। अब देखिए जब ऐसे ऑप्शन आपके सामने आते हैं ना तो थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन ज़रूर हो जाता है। तो इसमें आपको क्या करना है, आपको बहुत ध्यान से देखना है कि कौन सा सही उच्चारण हो सकता है। उच्चारण करके देखिए, कुमुदिनी जो है वो बिल्कुल सही लिखा हुआ है, कुमुदनी नहीं होता है, कुमुदनी भी नहीं होता है। तो ये सारा तीनों के तीनों ऑप्शन जो हैं आपके नहीं सही नहीं है। एक ही यहाँ पे जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, कुमुदिनी। और आप इसको चाहो तो नोट डाउन करते रहिए और इसको अपने दिमाग में बिठा लीजिए ताकि अगली बार जब आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आपका गलत ना हो, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शब्द की vartani शुद्ध है? अब यहाँ पे फिर से आपसे तीन vartani यहाँ पे अशुद्ध हैं और एक vartani जो है शुद्ध है। आधीन, व्यवहारिक, मिष्ठान, अत्यधिक। तो देखिए आठवें प्रश्न के अंदर सिर्फ एक ही vartani शुद्ध है, अत्यधिक। आधीन नहीं होता है बल्कि अधीन होता है, यानी कि यहाँ पे आ की मात्रा नहीं आनी चाहिए थी, ठीक है। मिष्ठान नहीं होता है बल्कि मिष्टान होता है, टो यहाँ पे आना था मिष्टान, ठीक है। तो ये आपका इसलिए गलत हो जाएगा। और देखिए व्यवहारिक नहीं होता है, मैंने आपको बताया भी है जब हम प्रत्यय पढ़ रहे थे, हमारे प्लेलिस्ट में आपको लिंक मिल जाएंगे। व्यवहारिक नहीं होता है, व्यावहारिक होता है। जब भी किसी शब्द में इक प्रत्यय लग जाता है तो वो हमेशा उसका पहला जो स्वर है वो हमेशा दीर्घ हो जाता है। तो व्यवहार में जो पहला स्वर है वो अ है, और जब हमने इसमें इक प्रत्यय जोड़ा तो ये और इसका जो अंतिम जो ई है वो यहाँ जुड़ जाएगा और जो अ है वो आ में इसका दीर्घ बन जाएगा। तो अ का दीर्घ तो आ ही है, तो व्यवहार का व्यावहारिक हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इक प्रत्यय वाला वीडियो ज़रूर देखना, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, चलिए अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। फिर से आपसे वर्तनी पूछी जा रही है, तो आपको बताना है उज्ज्वल, वैमनस्यता, कवित्री या प्रामाणिक। तो देखिए यहाँ पर जो वर्तनी शुद्ध है वो एक ही वर्तनी शुद्ध है यहाँ पे। तो यहाँ पर जो शुद्ध वर्तनी है वो एक ही है, उज्ज्वल। उज्ज्वल शब्द बिल्कुल सही लिखा हुआ है। देखो वैमनस्यता के में क्या है, वैमनस्य जो शब्द है यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक है वैमनस्य, लेकिन जो ता प्रत्यय है ना, वैमनस्यता कभी भी हो य प्रत्यय के साथ ता प्रत्यय नहीं जुड़ता है, तो यहाँ पे सीधा सा ये इसलिए प्रत्यय के दृष्टिकोण से अशुद्ध हो जाएगा। वैमनस्य शब्द होता है ना कि वैमनस्यता, है ना, तो यहाँ पे इसलिए ये गलत हो जाएगा। कवित्री नहीं होता है बल्कि कवयित्री होता है, कवयित्री, तो ये आपको ध्यान रखना है, कवयित्री होता है। और प्रमाणिक नहीं होता है बल्कि जब देखो मैंने कहा था जिस भी शब्द के अंत में एक प्रत्यय जुड़ा हुआ हो तो वो उसका प्रथम जो स्वर है वो हमेशा दीर्घ हो जाता है, तो प्रमाणिक नहीं होता है, प्रामाणिक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक प्रत्यय आपका जुड़ा हुआ है तो ये प्रामाणिक हो जाएगा न कि प्रमाणिक, ठीक है। तो इसलिए इसकी वर्तनी अशुद्ध है। बहुत छोटा सा आपको ध्यान देना होता है, बहुत छोटा सा अंतर से आपको वर्तनी अशुद्धि पता करनी होती है। तो इसलिए यहाँ पे उज्ज्वल, उत्थन जल, इसमें ये वाला जो शब्द है, जो वर्तनी है वो बिल्कुल सही लिखी हुई है, तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए दसवां प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। फिर से आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, शुद्ध शब्द आपने बताना है। और देखो चार ऑप्शन आपके पास बिल्कुल सेम दिए हुए हैं, बस सौ का अंतर है सब में, तो आपको पहचानना है कि कौन सा सौ इसमें हो सकता है। तो मैं सीधे से आपको आंसर पे लिए चलती हूँ, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, आनुषंगिक होता है, ठीक है। ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, सीधी सी बात है। सी आपको आप जो आपका ऑप्शन है वो बिल्कुल नोट करना है और इसको ध्यान से देखिए कि किस तरह से आनुषंगिक लिखा जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, आकाश शब्द का विलोम है। तो विलोम मतलब उल्टा, तो आकाश का सीधी सी बात है पाताल हो जाएगा, है ना। अगला प्रश्न है हमारा, सगुण शब्द का विलोम है। तो सगुण का हो जाएगा निर्गुण। सगुण का मतलब जिसका रूप आकार होता है और निर्गुण का मतलब जो निराकार होता है, जिसका रूप आकार नहीं होता है, सीधी सी बात है। तो सगुण का निर्गुण आपका हो जाएगा, ठीक है।
अपशकुन, अपशकुन का विलोम होता है शकुन। शकुन मतलब शुभ होना, अप मतलब बुरा, तो बुरा शकुन होना, इसका उल्टा हो जाएगा शकुन यानी शुभ संकेत या शुभ काम होना, है ना। तो तेरह का बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नंबर फोर्टीन क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा आवेशित शब्द का विलोम है? तो आवेशित का हो जाएगा आपका अनावेशित। आवेशित का मतलब होता है घिरा हुआ, अनावेशित का मतलब जो घिरा हुआ ना हो, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए इसके बाद देखो अर्जन। अर्जन का मतलब होता है किसी चीज़ को प्राप्त करना, अर्जन करना, और उसका उल्टा हो जाएगा व्ययन करना, यानी कि खर्च करना या उस चीज़ को समाप्त करना कह सकते हैं, तो व्ययन हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन पंद्रह, क्वेश्चन पंद्रह का जो आंसर है वो बी सही हो जाएगा। नंबर सिक्सटीन क्वेश्चन है हमारा, तिलक लगाने में किस अन्न का प्रयोग उपयुक्त होता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार समूह की परीक्षाओं में आपसे पूछा भी गया है। तो देखो गेहूं तो नहीं लगता है, जब हम किसी पर टीका लगाते हैं ना, तिलक लगाते हैं, तो वहाँ पर हम, अब आपको अजीब सा थोड़ा ऑप्शन में लग रहा होगा कि ये कौन सा है, तो सीधे सा आंसर है आपका बी जो है अक्षत। अक्षत को कहते हैं जो चावल हम प्रयोग करते हैं उसे अक्षत कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर बी अक्षत या चावल सही हो जाएगा, ठीक है। जिसका जन्म छोटी जाति या निचले वर्ण में हुआ हो उसके लिए उपयुक्त शब्द है, तो सीधी सी बात है अंत्यज। अंत्यज कहते हैं जिसका जन्म छोटी जाति या निम्न वर्ण में हुआ हो। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न है, अंत्यज शब्द के लिए सही वाक्यांश है। तो सीधी सी बात है, अभी देखो क्वेश्चन को कितने तरह से आपसे, एक क्वेश्चन को कितनी तरह से आपसे पूछा जा सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखो अभी पूछा गया था कि जो निम्न कुल में जन्म हो, जिसका जन्म निचले कुल में हुआ है उसे अंत्यज कह रहे हैं, और अब कह रहे हैं अंत्यज शब्द के लिए सही वाक्यांश क्या होगा। तो देखो तथाकथित निम्न जाति में जन्म लेने वाला उसे कहते हैं अंत्यज, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला और सेकंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा, जिसका उपचार न हो सके इसके लिए शब्द है। तो देखो जिसका उपचार न हो सके उसको कहते हैं असाध्य, कहते हैं ना असाध्य रोग, तो असाध्य मतलब जिसका उपचार न हो सके, ठीक। नंबर लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, वीर पुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो सीधी सी बात है उसे कहेंगे वीर प्रसु। प्रसु का मतलब जन्म देने वाली, ठीक है। तो वीर पुत्र को जन्म देने वाली वीर प्रसु कहते हैं। तो यहाँ पे बी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है आप लोगों को 20 के 20 प्रश्न अच्छे लगे होंगे, हेल्पफुल लगे होंगे। देखिए आपके पास 20 प्रश्न पूछे जाते हैं आपकी समूह गाँव की या कोई भी भर्ती है जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं, तो आपके पास कैसे प्रश्न बनते हैं इसका ये यहाँ पे एक आइडिया आपको आ जाएगा, इससे आपको हेल्प मिलेगी और ऐसे ही आपको तैयारी करनी है। ये आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही मैंने practice set तैयार किया है। तो उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगा हो। यदि अच्छा लगा तो like share subscribe ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए और कमेंट में मुझे लिखना ज़रूर बिल्कुल भी ना भूलिए कि आपको ये सेशन कैसा लगा, क्या आप और practice set चाहते हैं और इस सेशन से संबंधित कोई भी आपके डाउट्स हों तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपके डाउट्स मैं ज़रूर दूर करूँगी। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ध्यान रखें, पढ़ते रहें। नमस्कार।